नमस्कार, Education Plus Academy पर आपका स्वागत है। लुसेंट गाइड से हम लोग चैप्टर नंबर तीन सॉल्व कर रहे हैं, भिन्नात्मक संख्या, और ये पार्ट थ्री वीडियो है। तो पार्ट एक और पार्ट दो प्लेलिस्ट में उपलब्ध है, आप उसे वहां जा कर के देख सकते हैं। तो पार्ट थ्री में हम लोग क्वेश्चन नंबर पंद्रह से आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में एक सौ सात गुने एक सौ सात प्लस तिरानवे गुने तिरानवे बराबर वाट है ना। तो इसको हम लोग सॉल्व करने के लिए एक फॉर्मूला हम लोगों को याद होना चाहिए, ठीक है। जैसे एक सौ सात गुने एक सौ सात प्लस तिरानवे गुने तिरानवे, एक सौ सात गुने एक सौ सात प्लस तिरानवे गुने तिरानवे, इसका वैल्यू निकालना है। तो इसका वैल्यू निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ये दो लिखा हुआ है, जैसे दो गुने दो रहता है तो दो का स्क्वायर लिखते हैं, अगर चार गुने चार रहेगा है ना तो चार का स्क्वायर लिखते हैं, पाँच गुने पाँच रहेगा तो पाँच का स्क्वायर लिखते हैं। तो एक सौ सात गुने एक सौ सात है तो हम लोग क्या लिखेंगे, एक सौ सात का स्क्वायर। तिरानवे गुने तिरानवे है तो क्या हो जाएगा, तिरानवे का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ तक तो हम लोगों ने काम कर लिया। अब यहाँ से एक सौ सात को हम लोग क्या लिख सकते हैं, सौ प्लस सात का स्क्वायर, और यहाँ से देखिए तिरानवे को क्या लिख सकते हैं, तो सौ माइनस सात का स्क्वायर, सौ प्लस सात का स्क्वायर और सौ माइनस सात का स्क्वायर। अब यहाँ से हम लोगों को ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का होल स्क्वायर है ना, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला हम लोगों को पता होना चाहिए। तो देखिए यहाँ से a plus b, a plus b का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b. A minus b का होल स्क्वायर का क्या फॉर्मूला होता है, a square plus b square minus two a b. तो इसी फॉर्मूले का हम लोग यूज इसमें करेंगे। तो यहाँ से देखिए ये हो जाएगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे, ए के जगह पर सौ रखना है, बी के जगह पर सेवन, तो यहाँ ए स्क्वायर है मतलब सौ का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस बी स्क्वायर है तो बी के जगह पर सात है तो सात का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस टू ए बी तो टू इंटू ए के जगह पर सौ हो जाएगा और बी के जगह पर क्या हो जाएगा सात, ए के जगह पर सौ और बी के जगह पर सात।
अब यहाँ से देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, तो ए के जगह पर हम लोग क्या लिखेंगे, प्लस का प्लस लिख दिए, ए के जगह पर लिखेंगे सौ का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर है मतलब कि सात का स्क्वायर होगा, माइनस टू ए बी, तो टू इंटू ए के जगह पर रखेंगे सौ और बी के जगह पर रखेंगे कितना, सात। तो इस रूप से भी हम लोग इसको बना सकते हैं। ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर इसको हम लोगों ने तोड़ दिया, ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर इसे हम लोगों ने तोड़ दिया। अब यहाँ से देखिए सौ का स्क्वायर, ठीक है, तो सौ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सौ में सौ से गुना करेंगे तो दस हजार हो जाएगा। सात का स्क्वायर कितना हो जाएगा, उनचास, सात का स्क्वायर कितना होगा, उनचास। यहाँ से देखिए सेम चीज है, सौ में दो से करेंगे दो सौ, दो सौ में सात से करेंगे चौदह सौ, और यहाँ से भी चौदह सौ, तो एक प्लस में चौदह सौ है और एक माइनस में चौदह सौ है, तो ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा, खत्म हो जाएगा, यानी घटाएंगे तो ऐसे भी जीरो आएगा। प्लस यहाँ से दस हजार हो जाएगा सौ का स्क्वायर, और यहाँ से कितना हो जाएगा उनचास, तो दस हजार और दस हजार कितना हो गया, बीस हजार, बीस हजार और उनचास और उनचास कितना हो गया, अंठानवे, तो ये हो जाएगा कितना, बीस हजार अंठानवे इसका आंसर आएगा। और नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, सौ गुन एक सौ सात गुने एक सौ सात है तो एक सौ सात में एक सौ सात से गुना कर लेंगे, फिर तिरानवे में तिरानवे से गुना कर लेंगे, और दोनों को गुना करने के बाद जो आएगा उसे ऐड कर देंगे, तब भी हमारा यही आंसर आएगा, है ना, बीस जीरो अंठानवे। क्वेश्चन नंबर देखिए सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह में दो सौ सतासी गुने दो सौ सतासी प्लस दो सौ उनहत्तर गुने दो सौ उनहत्तर और माइनस दो गुने दो सौ सतासी और गुना दो सौ उनहत्तर, है ना। अब यहाँ से अगर हम लोग इसे सोल्व करें तो यहाँ से देखिए दो सौ सतासी गुने दो सौ सतासी तो ये दो सौ सतासी का स्क्वायर हो जाएगा, दो सौ उनहत्तर गुने दो सौ उनहत्तर तो दो सौ उनहत्तर का स्क्वायर हो जाएगा, और माइनस इसको रहने दीजिए दो गुने दो सौ सतासी और गुना दो सौ उनहत्तर, ठीक है। सेम प्रोसेस हम लोगों को है। अब यहाँ से हम लोगों को क्या दिखाई दे रहा है, अगर हम लोग दो सौ सतासी के जगह पर ए रख दें और दो सौ उनहत्तर के जगह पर क्या रख दें, बी, तो देखिए हम लोगों को कौन सा फॉर्मूला आता है, इतना मान लेते हैं, है ना, इतना हम लोग दो सौ सतासी के जगह पर ए रखते हैं और दो सौ उनहत्तर के जगह पर बी रखते हैं। तो दो सौ सतासी यहाँ है तो ए रख दिए, मतलब ए स्क्वायर, दो सौ उनहत्तर यहाँ है तो बी रख देंगे यानी बी स्क्वायर माइनस टू इंटू दो सौ सतासी है तो दो सौ सतासी को ए रखेंगे और दो सौ उनहत्तर है तो दो सौ उनहत्तर को क्या रखेंगे, बी। इसका मतलब है यहाँ से A square plus B square minus two A B. अब ये फॉर्मूला अभी हमने ऊपर लिखा था कि A square plus B square minus two A B किसका फॉर्मूला होता है, ए माइनस बी का whole square, A minus B का किसका, होल स्क्वायर का, ठीक है। तो हम लोगों को अगर ये डायरेक्ट यहाँ हम लोग दिमाग लगा सकते हैं कि ए स्क्वायर हो गया, बी स्क्वायर हो गया, माइनस टू ए बी हो गया, तो हमारा जो भी फॉर्मूला आएगा यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए माइनस बी, ए के जगह पर क्या माने हैं दो सौ सतासी और माइनस बी के जगह पर क्या माने हैं दो सौ उनहत्तर, तो दो सौ सतासी माइनस दो सौ उनहत्तर का क्या हो जाएगा स्क्वायर, है ना। हम लोग ये जो इतना स्टेप यहाँ से यहाँ तक के हम लोगों ने किया है, ये हमारा बनाने के उद्देश्य से है, है ना, आपके बेसिक के लिए अच्छा है। लेकिन अगर डायरेक्ट बनाना होगा तो हम लोग यहाँ डायरेक्ट दो सौ सतासी माइनस दो सौ उनहत्तर करेंगे, ठीक है। सात सत्रह में से नौ जाएगा, आठ बचेगा, और यहाँ से सात बचेगा, सात में से छः जाएगा तो कितना बचेगा एक, यानी कि अट्ठारह का स्क्वायर। तो अट्ठारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा तीन सौ चौबीस, ठीक है, अठारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा तीन सौ चौबीस। तो ये था नंबर सत्रह, सत्रह नंबर क्वेश्चन, दो भिन्नात्मक संख्याओं का योग छह पूर्णांक एक बटा दो है एवं उनका अंतर तीन बटा आठ हो तो बड़ी संख्या क्या होगी। दो संख्याओं का योग दिया हुआ है, दो संख्याओं का अंतर दिया हुआ है, तो बड़ी संख्या निकालना है। तो इसमें हम लोग मान लेते हैं कि माना कि बड़ी संख्या संख्या एक्स है, ठीक है, और छोटी संख्या वाई है। माना कि बड़ी संख्या एक्स है और छोटी संख्या क्या है, वाई है। तो बड़ी संख्या और छोटी संख्या तो हम लोगों को दिया हुआ है। अब प्रश्न में देखिए दोनों का योग दिया हुआ है, मतलब एक्स प्लस वाई बराबर कितना दिया है छः पूर्णांक एक बटा दो, छः पूर्णांक एक बटा दो, और उनका अंतर दिया हुआ माइनस एक्स माइनस वाई बराबर दिया हुआ है तीन बटा कितना आठ। अब इन दोनों समीकरण को हम लोग क्या करते हैं, जोड़ देते हैं, दोनों को क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। तो एक्स और एक्स को जोड़ेंगे तो ये टू एक्स आएगा, ये वाई और वाई जोड़ेंगे इसको तो घट जाएगा, है ना, जीरो आ जाएगा, यानी वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, बराबर हो जाएगा हमारा, ये जुटेगा तो छः पूर्णांक एक बटा दो प्लस तीन बटा आठ, छः पूर्णांक एक बटा दो प्लस तीन बटा आठ। एक्स की वैल्यू निकालना मतलब बड़ी संख्या हमारा एक्स ही है, तो छः पूर्णांक एक बटा दो प्लस तीन बटा आठ और बटा में क्या करेंगे दो, तो यही हमारा आंसर में दिया हुआ है, तो यही क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर आएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, क्वेश्चन नंबर अठारह।
इतना और इतना के व्युत्क्रमों का योग का व्युत्क्रम क्या होगा, तो इसका व्युत्क्रम जोड़ना है। तो व्युत्क्रम क्या होता है, देखिए व्युत्क्रम क्या होता है, उल्टा। व्युत्क्रम क्या होता है, उल्टा। तो व्युत्क्रम क्या होता है, उल्टा। जैसे हम लोगों को एक बटा पाँच का व्युत्क्रम निकालना है या तीन बटा पाँच का निकालना है, तो तीन बटा पाँच का व्युत्क्रम क्या होगा, हर को ऊपर कर देंगे और अंश को नीचे कर देंगे, मतलब पाँच बटा तीन हो जाएगा इसका व्युत्क्रम। या फिर अगर आठ बटा तीन है तो इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, हर को ऊपर कर देंगे अंश को नीचे कर देंगे, मतलब तीन बटा आठ हो जाएगा। तो यहाँ से दिया है कि तीन बटा पाँच और सात बटा तीन के व्युत्क्रमों का योग, तो तीन बटा पाँच, देखिए तीन बटा पाँच और क्या है सात बटा तीन, तीन बटा पाँच है और सात बटा तीन है। अब इसके व्युत्क्रमों का योग निकालना है, तो व्युत्क्रमों का योग निकालना है तो इसका व्युत्क्रम कर देंगे यानी पाँच बटा तीन प्लस इसका व्युत्क्रम कर देंगे यानी तीन बटा सात, दोनों को जोड़ देंगे, है ना, योग निकालना है तो सात और तीन का इक्कीस हो जाएगा, तीन से इक्कीस में भाग लगाएंगे सात, सात पचे कितना पैंतीस, प्लस हो जाएगा सतिया इक्कीस और तीन तिया कितना नौ, तो पैंतीस और नौ कितना हो जाएगा, पैंतीस और नौ कितना हो जाएगा, नौ पाँच चौदह, चौवालीस बटा कितना इक्कीस। तो ये हो गया क्या, व्युत्क्रमों का योग। तो व्युत्क्रमों के योग का व्युत्क्रम निकालना, अभी जो हमारा आंसर आया ना उसका व्युत्क्रम निकालना है, यानी चौवालीस बटा इक्कीस का व्युत्क्रम निकालना है, ठीक है। तो चौवालीस बटा इक्कीस का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, उलट देंगे इसको, यानी कि इक्कीस बटा क्या हो जाएगा चौवालीस, ठीक है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन में क्या है, देखिए वह संख्या क्या होगी जिसे दो पूर्णांक पाँच बटा सात से गुना करने पर गुणनफल चार पूर्णांक तेरह बटा इक्कीस हो जाता है। अगर दो संख्याओं का गुणनफल दिया हुआ या फिर मान लेते हैं उन्नीस नंबर में कि जिसे इतना से गुना करने पर गुणनफल इतना प्राप्त होता है, तो माना कि संख्या बराबर एक से, माना कि संख्या क्या है एक से। अब इस संख्या को हम लोगों को गुना कर, इस संख्या में किससे गुना करना है, दो पूर्णांक पाँच बटा सात से, तो दो संख्या एक से एक में गुना कर देंगे दो पूर्णांक पाँच बटा सात से, तो दो पूर्णांक पाँच बटा सात से गुना करेंगे तो हम लोगों को क्या मिलना चाहिए, चार पूर्णांक तेरह बटा इक्कीस मिलना चाहिए, ठीक है।
तो गुना कर लेंगे हम लोग इसको, एक हो जाएगा गुना पूर्णांक हटा लीजिए, सात दूनी चौदह, चौदह और पाँच कितना हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस बटा सात बराबर इक्कीस चौ चौरासी, चौरासी और तेरह, चौरासी और तेरह कितना हो जाएगा संतानवे, है ना, चौरासी और तेरह कितना संतानवे बटा क्या हो जाएगा इक्कीस। अब यहाँ से हम लोग इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है, सॉल्व करेंगे तो एक्स बराबर आ जाएगा संतानवे, संतानवे बटा इक्कीस, और ये देखिए गुना में है ना, इधर इधर आकर के ये भी गुना में होगा, लेकिन ये वाला वैल्यू जो है ऊपर चला जाएगा और उन्नीस कहाँ आ जाएगा नीचे, यानी सात बटा क्या होता है उन्नीस। तो कटेगा तो काटिए, तीन कटेगा, हाँ संतानवे आगे हमारा कितना संतानवे बटा उन्नीस तिया संतावन, संतानवे बटा कितना आ गया संतावन, तो संतानवे बटा संतावन, संतानवे बटा संतावन, यही क्या आ जाएगा इसका उत्तर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना फोर। ठीक है, आइए हम लोग सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में है दो संख्याओं का गुणनफल दिया हुआ है, दो संख्याओं का गुणनफल पाँच बटा चार, एक संख्या पाँच बटा छः हो तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। अच्छा मान लीजिए यहाँ से एक दो संख्याओं का गुणनफल दिया हुआ है, दो संख्याओं का गुणनफल क्या दिया है, आ, दो पूर्णा, दो संख्याओं का गुणनफल दिया है कितना पाँच बटा चार, एक संख्या दिया हुआ है कि जो गुना करने वाली संख्या थी वो कितना है पाँच बटा छः, तो दूसरी संख्या को तो नहीं दिया है, मतलब एक्स मान लेते हैं कि दूसरी संख्या जिसको हम लोग गुना कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ से ये पाँच एक्स बटा छः होगा और ये पाँच बटा कितना होगा चार। क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, तिरछा तिरछी गुना करना है, तो पाँच चौके बीस एक्स हो जाएगा बराबर छः पचे कितना हो जाएगा तीस। एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगा, ये गुना में है तो ये बटा में चला आएगा, यानी तीस बटा बीस, एक जीरो से एक जीरो खत्म होगा, यानी संख्या में हम लोगों को कितना से गुना करना था तो तीन बटा दो से करना था, यही इसका क्या आएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, सबसे छोटी संख्या निकालना है। ठीक है, यहाँ पास दिया हुआ है पाँच बटा तीन, आठ बटा नौ, सात बटा दस, पाँच बटा छः में क्या निकालना हम लोगों को सबसे छोटी संख्या। तो सबसे छोटी संख्या निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबको सबका हर बराबर कर देते हैं। ठीक है, यानी समहर वाला जो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पहले वीडियो में समझा था वही काम यहाँ करना है, यानी हर को बराबर कर देते हैं। ठीक है, तो तीन नौ दस छः का एलसीएम ले लीजिए, तीन नौ दस छः का एलसीएम, तीन नौ दस छः का एलसीएम कितना हो जाएगा, तो तीन तिहाई नौ हो जाएगा, नौ तीन तिहाई नौ, नौ नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा, अठारह पचे नब्बे हो जाएगा, है ना। देखिए तीन नौ दस छः, तीन नौ दस छः, इसका एलसीएम निकालना है। तीन से लगाइए, दो से लगाइए इसको, तीन नौ पाँच तीन, फिर यहाँ तीन से लगाएंगे एक तीन पाँच एक, पाँच तिहाई पंद्रह, पंद्रह तिहाई पैंतालीस, पैंतालीस दूनी नब्बे, यानी एलसीएम कितना आएगा नब्बे। अब हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम नब्बे है तो सबको हर में नब्बे बना देना है। जैसे पाँच बटा तीन, आठ बटा नौ, सात बटा दस और पाँच बटा छः, ठीक है, पाँच बटा कितना है छः। अब यहाँ से हम लोगों को ये देखना है, नहीं तो आप इसको इस रूप से भी बना सकते हैं, नब्बे से गुना कर दीजिए सब में, इसमें भी नब्बे से गुना कर देते हैं, इसमें भी नब्बे से कर देते हैं, इसमें भी नब्बे से कर देते हैं और इसमें भी नब्बे से कर देते हैं। तीन से करेंगे इसको तीस बार में, नौ से करेंगे दस बार में, दस से ये नौ बार में और छः से ये पंद्रह बार में। तीस पचे कितना आ गया डेढ़ सौ, आठ दहा के कितना आ गया अस्सी, नौ सते कितना आ गया तिरसठ और पंद्रह पचे कितना आ गया पचहत्तर। अब इन सब में छोटा कौन दिखाई दे रहा है, सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री, तो सिक्सटी थ्री कहाँ से आ रहा है, सात बटा दस से, तो सात बटा दस क्या हो जाएगा, सबसे छोटा हो जाएगा। सात बटा दस क्या हो जाएगा, सबसे छोटी संख्या हो जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिए बाईस, बाईस नंबर क्वेश्चन, बाईस नंबर क्वेश्चन में यहाँ भिन्नात्मक संख्याएं पाँच बटा सत्रह, नौ बटा सत्रह, आठ बटा सत्रह, दस बटा सत्रह को घटते हुए क्रम में लिखने की सही व्यवस्था है। तो इसे हम लोग यहीं से सोल्व कर लेते हैं। घटते क्रम में लिखना है ना, जब हर बराबर होगा, हर क्या होगा, बराबर होगा, तो जो भिन्न सबसे छोटा होगा वही हमारा छोटा होगा। तो घटते क्रम में लिखने के लिए हम लोग को सबसे पहले बड़ी संख्या को लिखना है। तो दस, आठ, नौ, पाँच में बड़ा कौन है, दस, यानी कि दस बटा सत्रह पहले होगा, दस बटा सत्रह यहाँ पहले है। फिर कौन होगा, तो नौ बटा सत्रह, नौ बटा सत्रह, आठ बटा सत्रह है ना, नौ के बाद आठ और आठ के बाद पाँच, तो यानी ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा, एक। क्वेश्चन नंबर तेईस, एक बटा दो, एक बटा चार, एक बटा तीन, एक बटा छः को बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करना है। तो देखिए यहाँ हम लोगों को एक उल्टा कॉन्सेप्ट, यहाँ हर समान था, यहाँ क्या था, हर समान था, तो अंश में जो छोटा होता वही छोटा, जो बड़ा होगा वो बड़ा। यहाँ से अगर अंश समान हो तो हर में जो सबसे छोटा होता है, हर में जो सबसे छोटा होता है वो सबसे बड़ा होगा और जो हर में सबसे बड़ा होगा वो सबसे छोटा होगा। तो इस कॉन्सेप्ट को आप याद रखिए। क्या याद रखना है, अगर सभी का अंश समान हो तो सभी का अंश समान रहेगा तो उसमें सबसे जो छोटा होगा हर, ठीक है, वही सबसे बड़ा हो जाएगा और सबसे अगर बड़ा है हर तो वो संख्या सबसे छोटी हो जाएगी। तो बढ़ते क्रम में लिखना मतलब छोटा से बड़ा लिखना है। तो छोटा से बड़ा लिखने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसमें छोटा से बड़ा लिखना है तो छोटा से बड़ा लिखने के लिए सबसे पहले हम लोग छोटी संख्या को चुनेंगे। तो छोटी संख्या को चुनेंगे, इसका मतलब ये है कि एक बटा छः सबसे छोटा होगा, क्योंकि इसी का तो हर सबसे बड़ा है। तो एक बटा छः हमारा ये इस ऑप्शन में और इस ऑप्शन में। उसके बाद कौन होगा, एक बटा छः के बाद एक बटा चार होगा, एक बटा चार, एक बटा चार के बाद एक बटा तीन, फिर एक बटा दो, यानी कि ये वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही उत्तर आएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौबीस, चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिए, तीन बटा चार, पाँच बटा छः और सात बटा आठ को घटते क्रम में लिखना है, है ना। इसको किस रूप में लिखना है, घटते क्रम में। तो आइए हम लोग इसे लिखते हैं, किस रूप से हम लोग इसको लिख सकते हैं इसे हम लोग चेक कर लेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर हमारे पास है चौबीस, क्वेश्चन नंबर कितना है, चौबीस। तीन बटा चार है, पाँच बटा छः है और सात बटा कितना है, आठ है, है ना। तीन बटा चार, पाँच बटा छः और सात बटा आठ। अब यहाँ से हम लोगों को क्या करना है, सबको, सबका हर बराबर करना है, है ना। सबसे आसान तरीका यही है बढ़ते क्रम और घटते क्रम में लिखने का, क्योंकि यहाँ न तो अंश समान है न तो हर समान है, तो सबका हर हम लोग क्या कर देते हैं, बराबर कर देते हैं। तो चार छः आठ का कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, है ना। एलसीएम कितना आएगा इसका, चौबीस। ठीक है, अब देखिए तीन बटा चार, पाँच बटा छः, सात बटा आठ, एलसीएम से गुना कर दीजिए इसमें, इसमें चौबीस, इसमें भी चौबीस और इसमें भी चौबीस, तो आठ तिरी के चौबीस हो जाएगा, छः चौके चौबीस हो जाएगा और चार छक चौबीस। ये गुना कर देंगे, छह तिरी अठारह, पाँच चौके बीस और सत्या कितना हो जाएगा, इक्कीस। हम लोगों को लिखना है किस क्रम में, घटते क्रम में लिखना है। तो घटते क्रम में लिखना है, इसका मतलब है कि हम लोगों को छोटा बड़ा से छोटा लिखना होगा। तो बड़ा कौन है, इक्कीस। तो इक्कीस हम लोगों को कहाँ से आ रहा है, देखिए इक्कीस आ रहा है सात बटा आठ से, मतलब कि सात बटा आठ पहले हो जाएगा। फिर उससे छोटा कौन है, बीस। तो बीस कहाँ से आ रहा है, देखिए पाँच बटा छः से, बीस कहाँ से आ रहा है, पाँच बटा छः से, तो ये हो जाएगा कितना, पाँच बटा छः। अब हम लोग का अठारह आया तो अठारह कहाँ से आ रहा है, तीन बटा चार से, तो इस रूप से हम लोग, इस प्रकार हम लोग इसको घटते क्रम में लिख लिए। ये था क्वेश्चन नंबर कितना, चौबीस। क्वेश्चन नंबर देखिए पच्चीस, किसी धन में उसका एक बटा सात जोड़ने पर चालीस रुपये हो जाता है तो वह धन ज्ञात करें। तो कोई धन है तो मान लेंगे धन एक से, धन में उसका एक बटा सात जोड़ना है, मतलब एक का एक बटा सात जोड़ेंगे तो हम लोगों को क्या मिलेगा, चालीस। देखिए मान लेते हैं कि धन क्या है, एक से, माना कि धन बराबर एक से। अब धन का एक बटा सात है ना, धन का एक बटा सात निकालना है तो एक्स का एक बटा सात हो जाएगा, यानी एक्स बटा सात हो जाएगा। तो अब यहाँ से क्या बोल रहा है कि धन का एक बटा एक बटा सात जोड़ना है, तो यानी एक्स में क्या करेंगे, एक्स बटा सात को जोड़ देंगे। एक्स में क्या जोड़ देंगे, एक्स बटा सात को। तो एक्स में अगर एक्स बटा सात को जोड़ देते हैं तो हम लोगों को क्या मिल जाता है, चालीस रुपया, है ना। अब यहाँ से इसे हम लोग क्या कर लेते हैं, सोल्व कर लेते हैं, भिन्न का जोड़ निकाल लेंगे। यहाँ से ये सात हो जाएगा, एक से सात में डिवाइड करेंगे तो सात आएगा, तो सात में एक से करेंगे सात एक्स, सात से सात एक बार में यहाँ एक्स हो जाएगा, बराबर कितना हो जाएगा चालीस, सात एक्स और एक एक्स कितना हो जाएगा आठ एक्स बटा सात बराबर चालीस बटा एक भी कर सकते हैं, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, आठ एक्स बराबर सात चौ अट्ठाईस, दो सौ अस्सी हो जाएगा। आठ एक्स बराबर कितना हो जाएगा दो सौ अस्सी, एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगा दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी और बटा में आ जाएगा कितना आठ, आठ से इसको काटिए, आठ थ्री के चौबीस, आठ पच्चीस चालीस, यानी एक्स का वैल्यू पैंतीस आ गया, है ना। तो धन क्या है, एक्स ही तो माना था धन, है ना, तो धन एक्स था तो पैंतीस आ गया, मतलब धन हमारा कितना आ गया पैंतीस रुपया। क्वेश्चन नंबर देखिए छब्बीस, छब्बीस, छब्बीस नंबर क्वेश्चन में किसी धन का एक बटा छः भाग उसके एक बटा आठ भाग से चौबीस रुपया अधिक है तो धन ज्ञात करें। तो किसी धन का, तो धन तो दिया नहीं है तो धन को मानना पड़ेगा, माना कि धन बराबर क्या है एक्स, तो किसी धन का एक बटा छः है तो धन का एक बटा छः उसके एक बटा आठ भाग से चौबीस अधिक है। तो यहाँ से देखिए धन का एक बटा छः तो एक्स बटा छः हो जाएगा, धन का एक बटा छः कितना एक्स बटा छः, उसके आठवें भाग से, उसके आठवें भाग से यानी एक्स बटा आठ से कितना अधिक है चौबीस रुपया अधिक है, ठीक है चौबीस अधिक है। तो यहाँ से एक्स बटा छः जो है एक्स बटा आठ से चौबीस क्या हो जाएगा अधिक हो जाएगा। अब यहाँ इसको हम लोग सोल्व कर देंगे, एक्स बटा छः इसको इधर ले आएंगे तो माइनस में हो जाएगा एक्स बटा आठ और बराबर क्या हो जाएगा चौबीस। ठीक है, अब हम लोग सोल्व करेंगे इसको। आठ छः का एलसीएम कितना आएगा, चौबीस आएगा, छः चौके चौबीस, चार एक्स माइनस आठ त्रिके चौबीस, तीन एक्स बराबर कितना चौबीस। ठीक है, चार एक्स में से तीन एक्स जाएगा, एक्स बटा चौबीस बराबर हो जाएगा चौबीस बटा एक। ठीक है, अब यहाँ से एक्स बराबर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, यानी इसको गुना यहाँ और इसको गुना यहाँ, तो चौबीस में चौबीस से करेंगे तो ये आ जाएगा कितना पाँच सौ छिहत्तर, यानी कि हमारा कुल धन कितना था पाँच सौ छिहत्तर था। तो आज की वीडियो में इतना ही, बाकी सवालों को हम लोग अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए। बाकी की वीडियो लुसेंट गाइड का आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, लुसेंट गाइड के नाम से ही प्लेलिस्ट बना हुआ है। Thank you.